राम राम सा, स्वास्तिक palmistry चैनल का माई थारो स्वागत है। आज को अपनो जो विषय है, क्या मैम हथेली में रेखा चेंज होती है या नहीं होती, और ये रेखाएं जब चेंज होती हैं तो क्या हमें पहले ही संकेत देती हैं, कैसे हम ये पता करें। मेल या फीमेल का कौन सा हाथ चेक करना चाहिए, दोनों हाथ पढ़ने के आवश्यक रहते हैं। तो देखो एक एक अपना ये जो क्वेश्चन है अणका आंसर आप वीडियो में जानागा। सबसे पहले आप बात करा रेखा की। रेखा जो थाने हाथ में ये दिख रही है, ये मुख्य रेखा अपनी हथेली की हुआ है, अण पर भी चेंज देखो जा। अण पर चेंज जो देखो जा है वो ई प्रकार की जो रेखा निकले है, अच्छी बुरी अण पर देखो जाको। ये सब रेखा पॉजिटिविटी की ऊपर की डायरेक्शन में शुभता ने बताऊंगी, और नीचे की डायरेक्शन में अगर ये चल है अशुभता ने बताएंगी, अठे ये चल है शुभता ने। आपा ने देखनी है या कोई सी रेखा है, इन्वेस्टमेंट रेखा है, आपा अपनी खुशी से कोई खर्चो कर रहे हैं या आपा ने या रेखा नुकसान देगी, या रेखा यहाँ चल जाएगी नुकसान ने बताओगी। तो मुख्य रेखा पे भी ब्रांचेज निकल के शुभ अशुभ फल दे सके, कोई भी समय विशेष में निकल सके। इन्हें दूसरे उदाहरण से आप यहाँ भी समझ सका। हाँ, मान लो कोई व्यक्ति की उम्र 25 वर्ष है, अठे से आप 25 वर्ष पे आ जाऊंगा। अब उनका हाथ में सूर्य रेखा कुछ ई प्रकार की है, ध्यान से देखने की बात है या। अब अठे से या हृदय रेखा से संबंध को नहीं बना रखा। अब जब भी हृदय रेखा से सूर्य रेखा को संबंध कुन्नी हो है, उस स्थिति में आप या देखा हाँ कि ये जातक का 35 वर्ष है बे स्ट्रगल में जाएगा। अठे 25 से एक रेखा निकलेगी और यही प्रकार से चलेगी। तो देखो दोनों चीज़ां ना अपन समझनो है।
ई रेखा का फ्लो ने देखना है। सूर्य रेखा बोल रही है मैं तने पच्चीस से पहली जो पैंतीस वर्ष से पहले चोखो लाभ को नहीं करवाऊँ। अठे यो जो ऑफशूट निकलो ई प्रकार से यो जातक ने बोल रहा है मैं पच्चीस से तने एक्टिव करूँगा। एक्टिव करूँगा मतलब कोई ना कोई यो जातक एफर्ट्स लगाओगो और उस दिशा में यो आगे बढ़ जाएगो। कुछ भी यो काम धंधो बिजनेस कोई प्रोजेक्ट पर काम कर सके और आपा इन्हें अठे देख सका। अब आपा ने यो देखना पड़ेगो कि अठे दोनों की जो स्थिति है वह अलग अलग है, कोई सी रेखा प्रभावी होगी। तो देखो शनि रेखा जो भाग्य रेखा हुआ है यो ऑफशूट अगर जाके इसे मिल जाएगो, अठे मिल जाएगो तो आपा बोलेंगा कि यो व्यक्ति अठे कोई काम शुरू करियो है भी मैं कुछ अर्निंग अठे पच्चीस से यो कर रहा है। लेकिन अठे से पैंतीस से एक काम में चोखो फ्लो आगो, यानी इन्हें अच्छी खासी धन अर्निंग ई पैंतीसवें वर्ष के बाद ई ऑफशूट पे देखी जाएगी। लेकिन यह आपने देखनी पड़ेगी कोई से समय विशेष में कोई सी रेखा एक्टिव हो रही है। अब देखो कोई का हाथ में अठे सूर्य रेखा है ई प्रकार से और चलती चलती या रुकेगी। अब अठे ये जगह खाली होगी और या एक रेखा और बन गई। अब सूर्य रेखा में ब्रेक गैप और ई रेखा से चौखी या रेखा, तो जो युवावस्था को समय हो वो चोखो। मैं चौंतीस से जो मेरो अड़तीसवो वर्ष रहो मैं बहुत घनी चोखी अर्निंग करी। अब ई के लिए अठे थाने एक्टिवेशन मिल जाएगो, कोई ना कोई रेखा को एक्टिवेशन ई टाइम पीरियड थाने मिल जाएगो। यो अइयाँ भी मिल सके, यो अइयाँ भी मिल सके। लेकिन उसके बाद एकाएक प्रॉब्लम मेरे जीवन में आई और मेरो कर्म क्षेत्र डिस्ट्रॉय हो गो, मेरी जॉब छूट गई, मेरो काम धंधो छूट गो। अब अठे जैसे ही ये समय, ये आठ वर्ष का समय ये निकलेगा, जातक की अच्छी ग्रोथ इस रेखा पर दिखेगी। क्या दूसरा जॉब यहाँ लगेगा? यस। या कोई इन्वेस्टमेंट जातक द्वारा होगा या कुछ ना कुछ न्यू होगा और उसमें उसे सफलता मिलेगी। मैं कोई काम स्टार्ट करूं, कैसे देखूं मुझे उसमें सफलता मिलेगी, या मैंने कोई भी कार्य करना प्रारंभ किया है मुझे क्या सफलता मिलेगी, या मैं कुछ नया करना स्टार्ट मैंने किया है हाथ में, इसे मैं कैसे देखूं। तो देखिए, जिस टाइम पीरियड सूर्य रेखा, सूर्य क्षेत्र जो सूर्य पर्वत है, ये बताता है हमारी वर्किंग फील्ड को, विशेष गवर्नमेंट लाभ को, लेकिन कुछ भी कर्म क्षेत्र हमारा, हम कुछ भी काम करते हैं उसका संकेत सूर्य पर्वत हमें देता है। आप चेक करेंगे जब भी किसी का हाथ, तो सूर्य रेखा अगर अच्छी है, ये इस प्रकार से, यहाँ कोई डिस्टरबेंस नहीं है सूर्य क्षेत्र पर, तो आप पाएंगे उस व्यक्ति को उसके कर्म क्षेत्र से लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं रहती और रेखा एक कलर की बिल्कुल स्मूथली चलती हुई यहाँ होनी चाहिए। सूर्य क्षेत्र भी अच्छा होना चाहिए, विकसित होना चाहिए, उस दिशा में आप पाएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मुझे कोई काम करना है, मैंने कोई काम किया, मैं दस साल से किसी काम में लगा हुआ, लेकिन मुझे कोई सफलता नहीं मिल रही, क्या मिलेगी, कैसे मैं इसे चेक करूं? तो देखिए, सूर्य क्षेत्र पर जब भी हम कोई काम स्टार्ट करते हैं या कोई भी मेहनत हम किसी भी क्षेत्र में करते हैं तो सूर्य पर्वत पर फॉर्मेशंस बनती हैं। अब मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक आपने कुछ भी नहीं किया, आपकी मिडिल एज आ गई, आपने कुछ भी नहीं किया, लेकिन किसी प्रोजेक्ट पर आप लगे हुए हो, कोई भी काम ऐसा जो आपने कई सालों तक उस पर मेहनत की है, और सूर्य कहता है कर्म कर, आप कर्म कंटिन्यू लगातार अभ्यास करते हो, उस दिशा में बढ़ते हो, तो यहाँ ये रेखाएं बनती हैं। फिर ये रेखा आपको अच्छी ग्रोथ, आपकी वर्किंग फील्ड का सुख देगी देगी। क्या हथेली में रेखाएं चेंज होती हैं? तो देखिए बिल्कुल हाथ में रेखाएं चेंज होती हैं। अब कुछ palm रीडर बोलते हैं दायां हाथ देखो, बायां हाथ देखो। अब रेखाएं जो चेंज रहती हैं अधिकतम हाथों में आप पाएंगे जो right hand रहता है उसमें और रेखाएं चेंज होती हैं। और right hand हमारा कर्म प्रधान हाथ, जो इस जीवन में हम जो कर्म कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग उसमें रेखाएं अच्छी और बुरी होती हैं। अच्छे कर्म करेंगे और रेखाएं अच्छी होंगी, प्रभावी होंगी। नेगेटिव कर्म करेंगे, अच्छे योग अच्छी रेखाओं को निष्क्रिय करेंगे। तो यहाँ हमें ये समझना होगा कि दाएं हाथ में रेखाएं अधिक चेंज होती हैं, दाएं हाथ में अधिक चेंज होती हैं तो फीमेल का बायां क्यों देखना चाहिए? ऐसा नहीं है, दोनों हाथ एक ही बात बोलते हैं, मेल है फीमेल है, दोनों हाथ चेक करने चाहिए। हाँ ये सही है, फॉर्मूले अलग-अलग रहते हैं, एक हाथ में अलग प्रकार से फॉर्मूला रहेगा, दूसरे में दूसरे प्रकार का, लेकिन नेगेटिव फॉर्मूला अगर right hand में है तो लेफ्ट में भी नेगेटिव मिलेगा, और राइट में पॉजिटिव फॉर्मूला लगा है, पॉजिटिविटी रेखाओं द्वारा है, तो लेफ्ट में भी आप देखेंगे पॉजिटिविटी रहेगी। एक हाथ अधिक शुभ है, एक हाथ थोड़ा डिस्टर्ब है, तो शुभता में थोड़ी कमी रहेगी रहेगी। दोनों हाथ बराबर समांतर शुभ हैं तो आपको पूर्ण रूप से उन रेखाओं का फल मिलेगा। एक हाथ में अगर डिस्टरबेंस ज़्यादा है, एक हाथ में शुभता अधिक है, तो मिला जुला परिणाम आप दे, आपको देखने को मिलेगा। और दोनों ही हाथ ज़्यादा डिस्टर्ब है तो आप माने जो परिणाम रहेगा थोड़ा ख़राब देखा जाएगा। तो और रेखाएं जब भी हम पढ़े दोनों हाथ को पढ़ना चाहिए, इसमें मेल फीमेल नहीं करना चाहिए और दोनों हाथ की रेखाओं को, सभी रेखाओं को देखने के बाद ही किसी हाथ को प्रेडिक्ट करना चाहिए। और रेखाएं चेंज होती हैं, हम जैसे जैसे कर्म करते हैं वैसे वैसे रेखाएं बनती हैं। आपने देखा होगा कई ऐसे योग हैं जो अचानक से बनते हैं, कई ऐसी फॉर्मेशन है जो अचानक से हाथ में बन जाती हैं और व्यक्ति को भाग्यवान दुर्भाग्यशाली बना देती हैं। तो रेखाएं जब बनेंगी ये अच्छी बुरी दोनों प्रकार की बन सकती हैं, इसीलिए कहा जाता है अच्छा कर्म करना चाहिए, अच्छे जो सोच रहती है उसको लेकर चलना चाहिए, क्योंकि हाथ में और रेखाओं का आना ये हमारी पहली मेंटलिटी को बताता है। जो भी हमारे मन में चलता है, जो भी हमारे साथ घटित होता है, हमारे मन तक उसकी छाप जाती है और फिर वहाँ से सीधा ये हमारे हाथ में बनता है। पूर्वाभास, ये सब इन ग्रहों का प्रभाव हमारे जीवन में देखा जाता है। अब देखिए और रेखाएं प्रभावी हैं या नहीं है।
आपने कोई प्रोजेक्ट तैयार किया है, आपको सफलता मिलेगी नहीं मिलेगी, जिस लेवल पर आप चाहते हैं नहीं चाहते, ये सब क्वेश्चनों के आंसर इन रेखाओं पर रहते हैं। सीधा सा हम देखें तो इन रेखाओं को, ये जो रेखाएं रहती हैं ऊपर की तरफ चलती हुई रेखाएं, ये रेखाएं, ये सब अच्छी रेखाएं और रहती हैं। ये रेखाएं हमें सक्सेस, धन सब देती हैं। और इन रेखाओं पर जब भी कोई डिस्टरबेंस आएगा, कोई बैड मार्क बन जाएगा, इन पर कट के निशान लग जाएंगे, तो उस समय ये दुर्भाग्य को बताएंगी, हमारे जीवन में विपरीत परिस्थितियों को ये बताएंगी। तो रेखाएं आने वाले शुभ समय को भी बताती हैं और आने वाले अशुभ समय को भी बताती हैं। हमें मेल है फीमेल है दोनों का हाथ चेक करना चाहिए और आने वाला समय आपका शुभ रहेगा, इसके लिए एक नहीं असंख्य रेखाएं हाथ में रहती हैं। तो कभी भी एक वीडियो देखकर मन में असंतुष्टि नहीं लानी चाहिए, हमेशा प्रयास करना चाहिए, अच्छा प्रयास करना चाहिए। अगर आप लगातार किसी भी कर्म क्षेत्र में लगे हुए हो तो आपको सफलताएं मिलेंगी। तो देखिए यहाँ ये रेखाएं, ये जो प्रगति रेखाएं रहती हैं, ये अगर ऐसे चलती हैं तो ये यहाँ से आपको तरक्की करवाएंगी, आपके आने वाले समय को शुभ ये बताएंगी। ये रेखाएं आपके हाथ में किसी भी मुख्य रेखा, ये तीनों रेखाएं मुख्य रेखाएं रहती हैं, ये तीनों रेखाएं प्रधान रेखाएं रहती है, जिन्हें वो प्रधान रेखाएं कहते हैं, जिसमें हमारी भाग्य रेखा, सूर्य रेखा, व्यापार रेखा शामिल है। या किसी भी ऐसी रेखा पर देखिए, ये प्रोग्रेसिव रेखा, इस पर ये रेखा, यहाँ पर ये रेखा। अब ये तरक्की तो जातक की थी, लेकिन यहाँ आते आते और तरक्की। अब इसी के साथ ये नीचे की तरफ ये तरक्की तो हो रही थी, लेकिन यहाँ आते आते मेरी एज के पैंतीसवें वर्ष के पास आते आते मुझे जो तरक्की है, जो मेरी इनकम है, उसमें कमी ये रेखा यहाँ करने लगी। कब तक चलेगी तो आप इसका समय निकालें, उतने समय पीरियड ये संघर्ष यहाँ करवाएगी। तो रेखाएं चेंज होती हैं और right hand में रेखाएं अधिक चेंज होती हैं, ये हमारे कर्म क्षेत्र को बताती हैं। तो अच्छे प्रयास हमें करने चाहिए ताकि जीवन में हमें अच्छी सफलताएं भी मिले। तो ये थी जानकारी।
जो आने वाले समय का शुभ अशुभ प्रभाव बताए। धन्यवाद।